नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel jardhari classes में। दोस्तों, हिंदी साहित्य की इस ऑनलाइन क्लासेस में आज हम यहाँ पे आपको बताने वाले हैं उत्तराखंड के हिंदी साहित्य के कवि व लेखक, यानी जो उत्तराखंड के प्रमुख कवि और लेखक हैं जिन्होंने हिंदी साहित्य में काफ़ी योगदान दिया है और जो यूके ट्रिपल एस सी ने अपने सिलेबस में जिनको मेंशन कर रखा है, तो वो सभी हम यहाँ पे आज बताने वाले हैं। तो यहाँ पे हम manglesh dabral जी हो गए, pitambar datt barthwal जी हो गए, shailesh matiyani और shekhar joshi, और एक अंत में हम gora pant जी के बारे में भी बात करेंगे। तो ये पांच कवियों या लेखकों के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये वीडियो होने वाली है आगामी सभी एग्जामों के लिए, क्योंकि यहाँ से दो क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। वैसे तो दो बनते हैं, नहीं तो एक तो बनेगा ही बनेगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों, हम आपके लिए लेकर आ रखे हैं उत्तराखंड जीके ऐप, जिसमें आपको उत्तराखंड सामान्य ज्ञान detail notes, MCQ practice set, Uttarakhand previous year paper, quiz और डेली करंट अफेयर्स देखने को मिलेगा। एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए सर्च कीजिए प्ले स्टोर में उत्तराखंड जीके और सर्च रिजल्ट में देखिए उत्तराखंड जनरल नॉलेज के नाम से एसजे ग्रुप का ऐप और इसको इंस्टॉल कीजिए और इसको एंजॉय कीजिए। और हाँ, यदि आपको ऐप पसंद आता है तो इसे फाइव रेटिंग देना बिल्कुल ना भूलें।
तो सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे manglesh dabral जी के। manglesh dabral जो कि हिंदी साहित्य के एक प्रमुख कवि और लेखक रह चुके हैं और ये उत्तराखंड से बिलोंग करते हैं। अब देखो, इनकी जन्म की बात की जाए तो इनका जन्म हुआ था सोलह मई उन्नीस सौ अड़तालीस को। कहाँ हुआ था इनका जन्म? काफलपानी नामक गांव में, जो कि टिहरी गढ़वाल उत्तराखंड का एक प्रमुख गांव है। उत्तराखंड के टिहरी गढ़वाल क्षेत्र का गांव एक काफलपानी, वहां पर इनका जन्म होता manglesh dabral जी का। और निधन कब होता है इनका? हाल ही में होता दो हज़ार बीस में, नौ दिसंबर दो हज़ार बीस को। तो ये करंट अफेयर्स की दृष्टि से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। ये निधन का, हाल ही में किस एक कवि का निधन हुआ था दिसंबर दो हज़ार बीस में, तो वो हुआ था manglesh dabral जी का, क्योंकि देखो ये सिलेबस में भी है और उत्तराखंड की दृष्टि से तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब इनकी, अब इनकी प्रमुख रचनाओं की अगर बात करें तो काव्य संग्रह देख लेते हैं पहले इनके। देखो सिलेबस में इनके काव्य के बारे में ही पूछा गया है, तो आपको इनके काव्य संग्रह जरूर याद रखना है। तो इनके जो प्रमुख काव्य संग्रह है पहाड़ पर लालटेन। तो काव्य संग्रह का मतलब होता है कि वो एक किताब टाइप की होती है और उसमें बहुत सारी छोटी-छोटी कविताएं या बहुत सारी कविताएं होती हैं। तो काव्य संग्रह एक संग्रह होता है कविताओं का। तो इनके जो प्रमुख काव्य संग्रह प्रकाशित हुए, पहाड़ पर लालटेन, ये काफ़ी प्रचलित रहा, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। घर का रास्ता हम जो देखते हैं, आवाज़ भी एक जगह और नए युग में नए शत्रु, तो ये इनके प्रमुख काव्य संग्रह हैं। अब देखो यहाँ पे मैंने एक और चीज़ यहाँ पे दिखा रही है, संगतकार काव्य इनकी एक प्रमुख काव्य है, क्योंकि संगतकार आपके सिलेबस में है, एनसीईआरटी में है और आयोग ने सिलेबस के अकॉर्डिंग ये कह रखा है कि हम एनसीईआरटी के माध्यम से ये एनसीईआरटी के बेस पे जो सिलेबस में है उसको पूछेंगे। तो एनसीईआरटी में एक संगतकार कविता है, इलेवंथ या ट्वेल्थ में होगी वो, तो इसको आप ज़रूर नोट करना। संगतकार जो कविता है उसमें क्या होता है, वो इस प्रकार की कविता है, तो आप सुन सकते हो। मुख्य गायक के चट्टान जैसे भरी स्वर का साथ देती वह आवाज़ सुंदर कमज़ोर कांपती हुई, वह आवाज़ कैसी है? सुंदर कमज़ोर कांपती हुई, वह मुख्य गायक का छोटा भाई है। तो संगतकार का मतलब होता है जो गायक के साथ गा रहा है। तो कवि ने वहाँ पे जो गायक के साथ दूसरा जो व्यक्ति होता है उसकी तुलना कर रखी कि वो भी मतलब किसी गायक से कम नहीं है, भले वो संगतकार होता है। तो यहाँ पे जो कवि हैं यानी जो manglesh dabral जी है, उन्होंने यहाँ पे संगतकार के माध्यम से जो संग जो गायक होता है उसका जो साथी होता है उस पर दृष्टि डालने की कोशिश की है कि वो उसकी भी मतलब जो अपने में उसकी जो भूमिका होती है वो भी किसी से कम नहीं होती है, अपने आप में वो काफ़ी बड़ी भूमिका निभाता है। तो संगतकार सिलेबस में है, इसलिए मैंने इसको अलग यहाँ पे लिखा है, तो इसको आप ज़रूर नोट करेगा। संगतकार आ सकता है एग्जाम में कि संगतकार किसकी रचना है या किसका एक प्रमुख काव्य है, किसकी एक प्रमुख कविता है, तो वो है manglesh dabral जी की। उसके बाद इनके गद्य संग्रह पर भी यहाँ पर दृष्टि डाल देते हैं। तो लेखक की रोटी, कवि का अकेलापन, ये इनके प्रमुख गद्य संग्रह हैं। यात्रा वृत्त की बात करें, एक बार आयोवा, ये इनका एक प्रमुख यात्रा वृत्तांत है, वृत्त या यात्रा वृत्तांत। तो एक बार आयोवा ये किसका प्रमुख यात्रा वृत्तांत है? तो ये है manglesh dabral जी का। पटकथा लेखन की बात की जाए तो नागार्जुन, निर्मला वर्मा, महाश्वेता देवी और गुरुदयाल, ये इनके प्रमुख पटकथा लेखन है। तो देखो इसमें आपने क्या ध्यान रखना है, काव्य संग्रह तो आपको ये सभी देख ध्यान रखना है। संगतकार काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सिलेबस में भी इसको आप जरूर नोट करिएगा। यात्रा वृत्तांत भी आप इनका जरूर नोट करिएगा। अब इनके यहाँ पे पुरस्कारों की बात कर लेते हैं। तो सन 2000 में हम जो देखते हैं काव्य, इनका जो एक प्रमुख काव्य है हम जो देखते हैं, यहाँ मैंने लिख रखा होगा हम जो देखते हैं, इसके लिए इनको 2000 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो हम जो देखते हैं काव्य काफ़ी इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाता है क्योंकि इसके लिए इनको 2000 में क्या मिला, साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया, इसलिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। 1989 में इनको श्रीकांत वर्मा पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है और 1982 में ओम प्रकाश स्मृति सम्मान से भी इनको सम्मानित किया जा चुका है। तो ये उनको जो कुछ प्रमुख पुरस्कार मिले थे उनके बारे में मैंने आपको यहाँ पे बता दिया। लेकिन जो साहित्य अकादमी पुरस्कार 2000 है हम जो देखते हैं के लिए मिला, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे दूसरे जो प्रमुख लेखक हैं वो है आपके shailesh matiyani जी। तो ये भी सिलेबस में यहाँ पे मेंशन कर रखा है। इनके बारे में कई बार एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन बन चुके हैं। तो सबसे अगर मैं उत्तराखंड सिलेबस की और उत्तराखंड के कवियों की बात करूँ तो सबसे इम्पोर्टेंट shailesh matiyani जी हैं, क्योंकि इनके बारे में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं और बहुत सारी इनकी प्रसिद्ध रचनाएं हैं। तो इनके बारे में आपको अच्छे से पढ़ना है। काफ़ी डीप मैंने यहाँ पे आपको यहाँ पे नोट्स प्रोवाइड करा रखे हैं shailesh matiyani जी के बारे में। तो जो shailesh matiyani है इनको रमेश चंद्र मटियानी के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि बचपन में इनका नाम रमेश चंद्र मटियानी था और वो कौन है, shailesh matiyani ही रमेश चंद्र मटियानी, ये आपको नोट करना है।
इनके जन्म की बात कर लें तो इनका जन्म हुआ था 14 अक्टूबर 1931 को। और कहाँ हुआ था इनका जन्म? अल्मोड़ा के बाड़ेछीना गांव में हुआ था shailesh matiyani जी का जन्म और निधन हुआ इनका 24 अप्रैल 2001 को। अब बढ़ते हैं इनकी प्रमुख रचनाओं के बारे में, क्योंकि एग्जाम में रचनाएं ही पूछी जाती है। तो उपन्यास, वैसे आपने पिछले कुछ पेपर देखे होंगे, अगर आपने प्रीवियस ईयर पेपर देखे होंगे उत्तराखंड के, तो उसमें हिंदी में अगर रचनाओं, उत्तराखंड के जो लेखक हैं उनकी रचनाओं की बात करें तो उपन्यास मैक्सिमम पूछे जाते हैं। वैसे तो कोई भी रचनाएं पूछ सकते हैं, आपको सभी पढ़ के जानी है, लेकिन उपन्यास पे आपको विशेष ध्यान देना है क्योंकि उपन्यास काफ़ी पूछे जाते हैं। अभी वैसे यू के ट्रिपल एस का कोई भरोसा नहीं है, कहीं से भी क्वेश्चन उठा सकते हैं, इसलिए मैं आपको यहाँ पे सिलेबस पूरा कराने की कोशिश कर रहा हूँ और कोई चीज़ छूटे ना, इसलिए मैं सभी यहाँ पे रचनाएँ मैंने यहाँ पे ला रखी हैं। तो आपको ये सारी वैसे तो याद करनी है, नहीं तो जो मैं इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ वो आपको ज़रूर याद करनी है। तो उपन्यास की बात करें, बोरीवाली से बोरी बंदर तक काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, इसको आप ज़रूर नोट करेगा। बोरीवाली से बोरी बंदर तक ये किसका उपन्यास है? तो shailesh matiyani जी का है। दूसरा है सर्पगंधा, मुठभेड़, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आकाश कितना अनंत है, डेरे वाले, बावन नदियों का संगम, चंद औरतों का शहर, किस्सा नर्मदा बेन गंगूबाई का, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उगते सूरज की किरण, छोटे छोटे पक्षी, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये एक बार एग्जाम में पूछा जा चुका है उत्तराखंड के एग्जाम में कि छोटे छोटे पक्षी किसका एक उपन्यास है, तो मंग किसका है? shailesh matiyani जी का। पुनर्जन्म के बाद, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये सारे उपन्यास आपको shailesh matiyani जी के याद करने हैं। कहानी संग्रह की बात कर लेते हैं। मेरी तैंतीस कहानियाँ, ये भी इनका एक प्रमुख कहानी संग्रह है। और उसके बाद है दो दुखों का एक सुख, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी। बर्फ़ की चट्टानें, प्यास और पत्थर, जंगल में मंगल, महाभोज, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। भेड़ और गडरी है। तो ये इनके प्रमुख कहानी संग्रह हैं जो आपको क्या करने हैं, याद करने हैं। निबंध और स्मरण की बात करें, देखो स्मरण क्या होता है, मैंने आपको पिछली जो साहित्य की वीडियो लाई थी उसमें बताया था। स्मरण का मतलब होता है कि जैसे कोई व्यक्ति है, वो तुम्हारे साथ उसने टाइम बिताया, तो उसके बारे में कुछ यादें अपनी डायरी में लिख देना या उस पर कुछ लेख लिख देना, इसको कहते हैं स्मरण। या कोई व्यक्ति या कुछ भी हो सकता है, तो इसको कहते हैं स्मरण। एक होता है जीवनी, किसी व्यक्ति के बारे में थोड़ा रिसर्च करके उसके बारे में लिखना, उसको कहते हैं जीवनी। तो जीवनी तो ये होती है कि उसके बारे में पूरा लिखना, लेकिन स्मरण उसे कहते हैं जितना समय उसने तुम्हारे साथ बिताया और जितना तुम्हें याद है, स्मरण है तुम्हें इतना, वो तुमने अपनी डायरी में लिख दिया या अपने लेख में लिख दिया। तो जो इनके निबंध और स्मरण है, कागज़ की नाव, मुख्य धारा का सवाल, लेखक की हैसियत से, जनता और साहित्य, राष्ट्रीयता की चुनौतियाँ, किसे पता है राष्ट्रीय शर्म का मतलब, तो ये इनके प्रमुख क्या है, निबंध और स्मरण हैं। लोक कथा संग्रह भी इन्होंने काफ़ी लोक कथाएँ भी लिखी हैं इन्होंने। तो कौन कौन सी इनकी प्रचलित लोक कथाएँ हैं? कुमाऊँ की लोक कथाएँ, चंपावत की लोक कथाएँ, क्योंकि ये कुमाऊँ से संबंधित है, कुमाऊँ में इनका जन्म हुआ था, तराई प्रदेश की लोक कथाएँ। तो ये इनकी तीन प्रसिद्ध लोक कथाएँ हैं। तो ये तो हो गई इनकी प्रमुख रचनाएं। उपन्यास पे आपको विशेष ध्यान देना है। आगे बढ़ते हैं, अब बात करेंगे इनके प्रमुख पुरस्कारों की। तो यहाँ से पुरस्कारों से भी क्वेश्चन बनते हैं, तो ये आपको बिल्कुल याद करने हैं। तो shailesh matiyani जी को सर्वप्रथम देखो, shailesh matiyani जी को महाभोज के लिए, महाभोज इनकी एक प्रमुख रचना है, मैं ऊपर आपको बता चुका हूँ। तो उत्तर प्रदेश सरकार ने महाभोज के लिए इनको प्रेमचंद पुरस्कार से सम्मानित किया। उन्नीस सौ तिरासी में बिहार सरकार द्वारा भी इनको सम्मानित किया गया। मुठभेड़ उपन्यास, जो इनका मुठभेड़ उपन्यास है, इस उपन्यास के लिए बिहार सरकार ने इनको फणीश्वर नाथ रेणु पुरस्कार से सम्मानित किया। तो shailesh matiyani जी को फणीश्वर नाथ रेणु पुरस्कार से किसने सम्मानित किया? बिहार सरकार ने सम्मानित किया। किस उपन्यास के लिए सम्मानित किया? मुठभेड़ उपन्यास के लिए सम्मानित किया। तो इस प्रकार के क्वेश्चन आपको खुद अपने दिमाग में बनाने हैं, तब जाके आपको ये याद रहेंगे। वैसे अगर आप दो तीन बार पढ़ोगे, आपको रट्टा नहीं मारना है, आपके दिमाग में वैसे ही बैठ जाएंगे, क्योंकि आएंगे तो एमसीक्यू, और एमसीक्यू में इतना हो जाता है कि अगर आपने तीन या चार बार रिपीट कर रखा है, तीन या चार बार पढ़ रखा है, फिर रिवीजन भी अच्छे से कर रखा है, तो आपको आइडिया हो जाता है। अगर आपको वो क्वेश्चन याद भी नहीं हो रहे तो आपको इतना आइडिया हो जाता है एमसीक्यू में कि ये मैंने पढ़ रखा है और इसका ये सही आंसर हो जाएगा। तो इसलिए आपको पढ़ना सभी है, छोड़ना कोई नहीं। ऐसा नहीं कि आपने सिर्फ पाँच, आप बिल्कुल रट्टा मार के जा रहे हो कि बस ये पाँच में पढ़ूंगा, इससे ज़्यादा नहीं पढ़ूंगा, तो पढ़ने आपको सभी हैं। अब देखो इसके बाद 1994 में इनको कुमाऊं विश्वविद्यालय ने D literature, doctor of literature अथवा डी लिटरेचर की उपाधि दी इनको हिंदी साहित्य की, ठीक है, 1994 में कुमाऊं विश्वविद्यालय द्वारा। उसके बाद उन्नीस सौ निन्यानवे में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा इन्हें लोहिया पुरस्कार से भी सम्मानित किया। तो आ सकता है एग्जाम में कि बताइए कि निम्न में से कौन से उत्तराखंड के लेखक या उपन्यासकार को उत्तर प्रदेश सरकार ने लोहिया पुरस्कार से सम्मानित किया, तो किसको किया? shailesh matiyani जी को उन्नीस सौ निन्यानवे में। उसके बाद दो हज़ार ईस्वी में, सन दो हज़ार में केंद्रीय हिंदी निदेशालय द्वारा इनको राहुल सांकृत्यायन पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। देखो राहुल सांकृत्यायन पुरस्कार क्या है, राहुल सांकृत्यायन भी एक लेखक रह चुके हैं और उन्होंने बहुत सारी रचनाएं कर रखी हैं, तो वो भी सिलेबस में है, इनके बारे में भी सिलेबस में दिया गया है। तो इनको मैं आपको इनके बारे में कल डिटेल्स बताएंगे, कल की जो आने वाली वीडियो होगी तो उसमें राहुल सांकृत्यायन को भी मैंने रखा है क्योंकि ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और राहुल सांकृत्यायन पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है उस व्यक्ति को जिसने हिंदी साहित्य में एक विशेष योगदान दिया है, किसी यात्रा वृत्तांत का वर्णन दिया है और अच्छा उसमें योगदान दिया है, तो उत्कृष्ट योगदान के लिए हिंदी साहित्य में ये भी दिया जाता है राहुल सांकृत्यायन पुरस्कार। तो किसको दिया गया है? shailesh matiyani जी को दो हज़ार में इनके हिंदी क्षेत्र में या हिंदी साहित्य के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए इनको राहुल सांकृत्यायन पुरस्कार दिया गया दो हज़ार में।
उसके बाद 2009 में उत्तराखंड सरकार ने भी इनको एक सम्मान दिया, और वो क्या सम्मान दिया क्योंकि इनके नाम पे इन्होंने उत्तराखंड राज्य सरकार ने एक शिक्षक पुरस्कार, राज्य शैक्षिक पुरस्कार 2009 में उत्तराखंड सरकार द्वारा shailesh matiyani पुरस्कार की शुरुआत की गई। किसके सम्मान में? shailesh matiyani के सम्मान में shailesh matiyani पुरस्कार की शुरुआत की गई। लेकिन जो shailesh matiyani पुरस्कार है वो किस क्षेत्र में दिया जाता है, अगर इस प्रकार का क्वेश्चन बन गया तो वो दिया जाता है शिक्षा के क्षेत्र में। ये एक क्या है, राज्य शैक्षिक पुरस्कार है shailesh matiyani पुरस्कार। तो यहाँ पे मैंने पूरी डिटेल्स लिखी है और यहाँ पे आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। मैं इस प्रकार के यहाँ पे नोट्स बनाने की कोशिश करता हूँ। shailesh matiyani पुरस्कार एक राज्य शैक्षिक पुरस्कार है जो उत्तराखंड सरकार द्वारा शिक्षकों को शैक्षिक कार्य में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है। और इसकी शुरुआत कब हुई? 2009 में उत्तराखंड सरकार ने इसकी शुरुआत की। और एक इम्पोर्टेंट बात यह है कि shailesh matiyani को कहा जाता है उत्तराखंड का आंचलिक कथाकार। ठीक है, तो अगर एग्जाम में आ गया क्वेश्चन कि उत्तराखंड का आंचलिक कथाकार किसे कहा जाता है, तो shailesh matiyani जी को कहा जाता है उत्तराखंड का आंचलिक कथाकार। इसको आप ज़रूर याद करें, बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाता है ये उत्तराखंड का आंचलिक कथाकार shailesh matiyani. तो shailesh matiyani के बारे में मैंने आपको पुरस्कारों के बारे में और जितनी भी इनकी रचनाएं हैं वो सारी डिटेल्स मैंने बता दी है। अब आगे बढ़ते हैं, तीसरे जो लेखक हैं वो है pitambar datt barthwal. ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी उत्तराखंड के हैं और इनका जन्म हुआ था 13 दिसंबर 1901 को। कहाँ हुआ था? पालीगांव, जो कि पौड़ी गढ़वाल के अंतर्गत आता है पालीगांव। वहाँ पे 13 दिसंबर 1901 को जन्मे थे pitambar datt barthwal. अब देखो ये ज़्यादा समय तक इन्होंने यहाँ पे मतलब इनकी जल्दी ही निधन हो गया था इनका 24 जुलाई 1944 को अल्प आयु में ही, और फिर भी इन्होंने काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान दिया है हिंदी साहित्य के क्षेत्र में। वैसे जो pitambar datt barthwal जी थे ये थे एक शोधकर्ता। क्या थे? एक शोधकर्ता। और इन्होंने हिंदी साहित्य के क्षेत्र में बहुत सारे शोध किए, तो काफ़ी महत्वपूर्ण इन्होंने भूमिका निभाई थी। अब देखो इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं, हिंदी साहित्य में निर्गुणवाद संप्रदाय, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है, इसको आप जरूर नोट करना, क्योंकि हिंदी साहित्य में निर्गुणवाद संप्रदाय के लिए ही उनको क्या मिला था, इनको 1933 में डी लिटरेचर की उपाधि दी गई थी। किसके द्वारा? काशी विश्वविद्यालय के द्वारा 1933 में इनको डी लिटरेचर की उपाधि दी गई। और किस शोध के लिए? इन्होंने हिंदी साहित्य में निर्गुणवाद संप्रदाय नामक रचना लिखी, तो ये इनका शोध था, तो इसके लिए इनको डी लिटरेचर की उपाधि उपाधि दी गई। और हिंदी साहित्य के ये पहले व्यक्ति थे जिनको हिंदी में डी लिटरेचर की उपाधि प्रदान की गई, ये भी आपको जरूर नोट करना है। pitambar datt barthwal या डॉक्टर pitambar datt barthwal, क्योंकि डी लिटरेचर की उपाधि इन्होंने पाई है, पीएचडी।
तो pitambar datt barthwal ऐसे हिंदी में पहले ऐसे व्यक्ति थे जिनको हिंदी में, हिंदी के लिए क्या मिला था, डी लिटरेचर की उपाधि प्रदान की गई थी। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट, इसलिए आपको ये जरूर नोट करना है। इनकी जो अन्य रचनाएं हैं रूपक रहस्य, गोरखवाणी, गद्य सौरभ, हरिदास की सखी और सतसई सप्तक, ये इनके कुछ प्रमुख रचनाएं हैं। निबंधों की बात करें हिंदी साहित्य में उपासना स्वरूप, कवि केशवदास और कनेरी पाव, ये इनके कुछ निबंध हैं। अब देखो इनके बारे में प्रमुख जो महत्वपूर्ण तथ्य है वैसे मैंने आपको ऊपर ही बता दिए हैं, लेकिन फिर आपको यहाँ से एक बार दोबारा आप रिवीजन कीजिए। pitambar datt barthwal एक हिंदी शोधकर्ता थे और हिंदी साहित्य में डॉक्टर ऑफ लिटरेचर यानी डी लिटरेचर की उपाधि प्राप्त करने वाले ये पहले व्यक्ति हैं। तो एग्जाम में अगर पूछा गया कि हिंदी भाषा में डॉक्टरी या डी लिटरेचर की उपाधि धारण करने वाले या प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति कौन थे, तो वो थे आपके pitambar datt barthwal, जो कि उत्तराखंड के हैं। उसके बाद यहाँ पे काशी विश्वविद्यालय द्वारा इनकी रचना है जो हिंदी काव्य में निर्गुणवाद संप्रदाय, उसके लिए इनको 1933 में डॉक्टर ऑफ लिटरेचर यानी डी लिटरेचर की उपाधि दी गई। pitambar datt barthwal बचपन में अंबर नाम से कविताएं लिखते। इनको बचपन से ही क-, कविताएं लिखने का शौक था, तो बचपन में किस नाम से कविताएं लिखते थे, वो लिखते थे अंबर नाम से। और इन्हें हिलमैन, इन्होंने क्या किया, हिलमैन नामक एक पत्रिका थी उसका भी इन्होंने संपादन किया। तो ये कुछ महत्वपूर्ण तथ्य थे pitambar datt barthwal जी के बारे में, तो ये आपको नोट करने हैं। उसके बाद बढ़ते हैं आगे shekhar joshi के बारे में। shekhar joshi जी ये भी उत्तराखंड के हैं और ये भी एक हिंदी साहित्य में ये भी एक जाना माना नाम है। तो इनका जन्म हुआ था सितंबर 1932 में और अल्मोड़ा के ओलिया गांव में। अल्मोड़ा के ओलिया गांव में 1932 में जन्मे हैं shekhar joshi जी। इनके उपन्यासों की बात करें तो इनके उपन्यास हैं कोशी का घटवार, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, मेरा पहाड़, अथमूसक उवाच, चींटे के पर, साथ के लोग और हलवाला। तो ये उपन्यास जैसे मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि उपन्यास बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको उपन्यास सभी लगभग याद करने हैं। तो ये इनके प्रमुख उपन्यास हैं। कहानियों की बात करें तो इनकी जो कहानी है दाजू, नौरंगी बीमार है और बदबू, ये तीन इनकी प्रसिद्ध कहानियाँ हैं, दाजू, नौरंगी बीमार है और बदबू। अब इसमें एक और चीज़ है, गलता लोहा इनकी एक कहानी है। क्या है गलता लोहा? ये सिलेबस में है एनसीईआरटी में, इसलिए आपको ये जरूर नोट करना है। गलता लोहा किसकी एक रचना है, तो वो है आपकी किसकी रचना है, shekhar joshi जी की रचना है गलता लोहा। और हिंदी के सिलेबस में जो ये गलता लोहा नामक कहानी है, इसका जो मुख्य पात्र है उसका नाम है मोहन। यहाँ पे एक मोहन है और ये एक पंडित का बेटा होता है और इसके जीवन के बारे में, क्योंकि वहाँ पे ये एक पंडित का बेटा होता है और इसका एक दोस्त होता है, उसका नाम होता है वंशीधर। क्या है उसका नाम? इस कहानी को आप पढ़ सकते हैं, वैसे इलेवंथ या ट्वेल्थ में मिल जाएगी। तो मोहन एक पंडित का लड़का है और इसका दोस्त होता है वंशीधर, जो कि निचली जाति का है। और यहाँ पे इसी के बारे में, मोहन की कहानी के बारे में बताया गया है कि कैसे ये मोहन जातिगत भेदभाव से उत्पन्न जो परिस्थितियाँ हैं उनका सामना करता है। क्योंकि यहाँ पे इन दोनों की जाति उच्च जाति का हो गया, ब्राह्मण था और वो निचली जाति का था वहाँ पे, तो कैसे वो मतलब जाति के बीच जो भेदभाव उत्पन्न हो रहा है उसमें सामंजस्य बिठा सकता है और उनका सामना, उस परिस्थितियों का सामना कैसे कर सकता है, ये उद्देश्य है इस कहानी का। तो ये आपको नोट करना है। गलता लोहा नामक कहानी किसकी है? shekhar joshi जी की है। और इसके प्रमुख पात्र कौन है इस कहानी के? मोहन है जो एक ब्राह्मण का लड़का है, और इसका दोस्त कौन है? बंसीधर है। उसके बाद एक और चीज़ यहाँ पर आपको नोट करनी है, जो दाजू कहानी है इस पर चिल्ड्रंस फिल्म सोसाइटी द्वारा एक फिल्म का भी निर्माण किया गया है, दाजू नामक कहानी। तो ये दो आपको जरूर नोट करनी है, दाजू हो गया, गलता लोहा हो गया, और कहानी इनकी चार ही कहानियाँ हैं तो आप आराम से नोट कर सकते हो। बदबू ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, नौरंगी बीमार है। अब देखो इनको पुरस्कार कौन कौन से मिले तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी। तो 1987 में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा इनको महावीर प्रसाद द्विवेदी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। कब किया गया? उन्नीस सौ सत्तासी में। उसके बाद उन्नीस सौ पचानवे में इन्हें साहित्य भूषण पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है उनको उन्नीस सौ पचानवे में। उन्नीस सौ सत्तानवे में इनको पहल सम्मान से भी सम्मानित किया जा चुका है। और उसके बाद दो हज़ार तीन चार के अंतर्गत इनको मैथिली शरण गुप्त पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। कब किया गया? दो हज़ार तीन चार में इनको मैथिली शरण गुप्त पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है shekhar joshi जी को। तो ये थे shekhar joshi की कुछ प्रमुख रचनाएं हैं और प्रमुख पुरस्कार, और जो भी इनके बारे में अन्य इंपॉर्टेंट फैक्ट थे वो मैंने सारे यहाँ पे आपको बता दिए हैं। अब बढ़ते हैं जो आज का लास्ट जो कवि हैं वो हैं शिवानी, जिनका नाम गोरा पंत है। अब देखो शिवानी का जन्म हुआ था सत्रह अक्टूबर उन्नीस सौ तेईस को राजकोट गुजरात में। लेकिन आप ये सोच रहे सोच रहे होंगे कि आज का हमारा जो टॉपिक है वो सिर्फ ये था कि उत्तराखंड के हिंदी साहित्य कवि और लेखक, लेकिन मैं यहाँ पे शिवानी या गोरा, जिनको गोरा पंत के नाम से भी जाना जाता है, इनके बारे में क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि जो एक्चुअल बात है इनका जन्म तो भले ही कहाँ हुआ था, गुजरात और राजकोट में हुआ था, गुजरात के राजकोट में, लेकिन इनकी जो रचनाएं हैं, जो हिंदी साहित्य में इनका योगदान है, जो इनकी रचनाएं हैं, वो कुमाऊं क्षेत्र से संबंधित है संबंधित है। कुमाऊं क्षेत्र के बारे में काफ़ी उल्लेख मिलता है इनकी रचनाओं के बारे में, इसलिए मैंने इनको यहाँ पे उत्तराखंड के जो टॉपिक है आज का उसी में इनको मेंशन कर रखा है। तो आपका जल्दी जल्दी सिलेबस भी कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि अगर मैं इनको छोड़ देता फिर आगे का भी कुछ एक्स्ट्रा बढ़ जाता। तो जितना जल्दी हो सके हम यहाँ पे अधिक से अभी जो यूके ट्रिपल सी ने सिलेबस में दे रखे हैं उनको यहाँ पे अधिक से अधिक कोशिश करेंगे कि उनको कंप्लीट कर लें। तो इनका जन्म मैंने आपको बता दिया सत्रह अक्टूबर उन्नीस सौ तेईस को राजकोट गुजरात में। निधन कब हुआ था? इक्कीस मार्च दो हज़ार तीन में। अब देखो इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं, कृष्णकली, कालिंदी, पूतों वाली, अतिथि, चल खुसरो घर अपने, चल खुसरो घर अपने, ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये प्रमुख उपन्यास है। शमशान चंपा, कैंजा, मायापुरी, विषकन्या, रवि विलाप और आकाश, ये इनकी प्रमुख क्या हैं, उपन्यास हैं।
इनके कहानी संग्रह की बात करें तो मृणमाला की हंसी, शिवानी की मशहूर कहानियाँ, पुष्पहार, अपराधिनी और झरोखा, जो कि ये इनकी प्रमुख कहानी संग्रह है। इनकी एक आत्मकथा भी है, सुनहु तात यह अमर कहानी। तो सुनहु तात यह अमर कहानी किसकी एक प्रसिद्ध आत्मकथा है? तो किसकी है? शिवानी, जिनको गोरा पंत के नाम से भी जाना जाता है। एक यात्रा वृत्तांत भी है इनका, चरवनी और यात्रिक, ये इनके दो प्रमुख यात्रा वृत्तांत है। और उन्नीस सौ बयासी में इनको पद्मश्री से सम्मानित किया जा चुका है। तो पद्मश्री से कब सम्मानित किया गया शिवानी जी को, यानी गोरा पंत को? तो उन्नीस सौ बयासी। तो गोरा पंत आ गया या शिवानी आ गया तो आपको इसमें कंफ्यूज नहीं होना, क्योंकि शिवानी का ही नाम है गोरा पंत, जो कि एक प्रसिद्ध लेखिका रह चुकी हैं और इनकी रचनाओं में कुमाऊं क्षेत्र की लोक संस्कृति की झलक देखने को मिलती है। इसलिए मैंने जो उत्तराखंड का ये आज टॉपिक था, हिंदी साहित्य का, उत्तराखंड के प्रमुख कवियों का या लेखकों का टॉपिक, इसलिए मैंने इनको यहाँ पे मेंशन किया, क्योंकि इनकी जो रचनाएं हैं उसमें कुमाऊं क्षेत्र की लोक संस्कृति की झलक देखने को मिलती है। तो ये हो गए यहाँ पे उत्तराखंड के लगभग सभी समाप्त हो चुके हैं, इतने ही हैं यहाँ पे यूके ट्रिपल एस में दिए हुए हैं। बाकी जो अदर दे रखे हैं वो तो खैर धीरे धीरे कंप्लीट हो जाएंगे बहुत ही जल्दी। लगभग अभी अगर दो वीडियो या तीन वीडियो और आएंगी तो हिंदी का जो सिलेबस है यूके ट्रिपल एस का, उसमें जो कवियों के बारे में दिया गया है, रचनाओं के बारे में, वो कंप्लीट हो जाएगा और बहुत जल्दी हमारे यहाँ पे हिंदी का सिलेबस भी कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो कैसी लगी और हमारी ये सीरीज आपको कैसी लग रही है कमेंट बॉक्स में अपने राय ज़रूर दें। और इसके नोट्स आपको कहाँ मिलेंगे, हमारे ऐप में मिल जाएंगे। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।